By Sundar Pichai. I am sure आपने इनके बारे में काफ़ी सुना होगा, और जो सुना है वो काफ़ी नहीं है, और जो सुना है वो काफ़ी नहीं है। बहुत सारे लोगों ने सुना होगा कि Sundar Pichai is the highest paid C E O of Google. उसके बाद ये गूगल की जो पेरेंट कंपनी थी अल्फाबेट, उसके भी सी ई ओ बन गए। एक हिंदुस्तानी बना, ये बहुत बड़ी बात थी। दो हज़ार से ज़्यादा करोड़ रुपए एक एक साल में कमाने वाला इंसान, एक व्यक्ति, the top paid official of the world Sundar Pichai, जिसकी अगर एक दिन की सैलरी आप निकालोगे तो लगभग छह से सात करोड़ रुपए आएगी। तो ये यहां तक कैसे पहुंचा, अभी मैं आपको बताना चाहता हूं। इसके साथ कभी पॉलिटिक्स क्यों नहीं हुई जो स्टीव जॉब्स के साथ हुई थी। तो ये सारी चीजें आपको बताऊंगा। And that is why he is known as the silent hammer, and he is someone who has really inspired me in my life also, क्योंकि मैं भी सॉफ्टवेयर फील्ड में था। और uh, अभी इसके बारे में सब कुछ बताएंगे, बट अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक कर लीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और हमारी स्ट्रीक बरकरार रहनी चाहिए इंस्टाग्राम पे। अगर आपको motivation अच्छा लगे तो इंस्टाग्राम स्टोरी पे आप मुझे मेंशन जरूर करना at the rate namo kaul और हमारी पूरी टीम को। उसके अलावा एक और चीज, कमेंट्स में एंड में आप अपनी फीलिंग व्यतीत जरूर करना। मैं सारे कमेंट्स पढ़ता हूँ, उनको लाइक करता हूँ, कमेंट करता हूँ, बड़ा मजा आता है। चलो स्टार्ट करते हैं। sundar pichai की बात करते हैं। sundar pichai का इतना नाम क्यों है, लोग इतना प्यार क्यों देते हैं sundar pichai को? The reason is that he is, especially Hindustan में, he came from a middle class family, a lower middle class, actually a lower middle class family from the south of India. इनको हिंदी बोलना नहीं आता था, ये आ, हिंदी बोलना आज भी नहीं आता इनको, थोड़ा थोड़ा आता है, but he he was from south of India, इसीलिए uh, बड़ी प्रॉब्लम हुई थी। इंस्टेड इनकी फैमिली ने इनको जब यू एस भेजा तो तो भी मतलब उन, इनके फादर को अपनी पूरे साल की इनकम खर्च करनी पड़ी, मतलब just to send him to the U S. But Sundar में बहुत पोटेंशियल था और दिमाग बहुत तेज था। तो ये दो हज़ार चार तक मैकिन्जी एंड कंपनी में काम कर रहा था sundar pichai. एंड sundar pichai ने उस उस टाइम पे एक स्विच मारा एक बहुत स्ट्रगलिंग कंपनी में। दो हज़ार चार में गूगल बहुत बड़ी कंपनी नहीं थी, सुनना मेरी बात ध्यान से, गूगल बहुत बड़ी कंपनी नहीं थी, गूगल वॉज सफरिंग। गूगल का बहुत बड़ा बेस था। इंस्टेड मैं आपको एग्जैक्ट फिगर्स बताना चाहूंगा, तीन सौ मिलियन कस्टमर्स गूगल ने लूज कर दिए थे, है ना। मैं आपको बताता हूं कैसे। तीन सौ मिलियन कितना ज्यादा होता है, तीस करोड़ लोग, तीस करोड़ लोग, सोचो कुछ कुछ देश का पॉपुलेशन नहीं होता तीस करोड़, उतने इन्होंने कस्टमर्स लूज कर लिए थे। कहां से? गूगल डॉट कॉम के यूजर्स, जो गूगल डॉट कॉम पे आते थे। गूगल जो बहुत बड़ा सर्च इंजन था, बट हर इंसान गूगल को मिमिक करना चाह रहा था कि हर जना गूगल पे क्यों आता है। आज आपको पता है इंटरनेट का सबसे ज्यादा पॉपुलेशन पहले गूगल पे होता है, फिर यूट्यूब पे होता है, और फिर बाकी सारे टेन परसेंट में बाकी सारा बटा हुआ होता है। तो अब आपको समझ में आ रही होगी पावर। तो गूगल आज एक गवर्नमेंट की तरह हर चीज पता रहती है, ट्रैफिक ये वो। तो गूगल ने ये साम्राज्य बनाया कैसे? और ये हार रही थी एक टाइम पे दो हज़ार चार में जब sundar pichai गूगल लैंड करे। तो गूगल में इन्होंने एक बहुत छोटी सी जॉब से स्टार्ट किया था। पहले तो ये मटेरियल्स इंजीनियर थे, उसके बाद इन्होंने स्टार्ट किया था product management of Google Chrome.
गूगल क्रोम जो एक हारी हुई चीज थी, और हारी हुई बाजी को जीतने वाले को ही, हारी बाजी को जीतने वाले को ही बाजीगर कहते हैं या सिकंदर कहते हैं। अब आज हम ये कहानी समझेंगे कि ये सिकंदर बने तो बने कैसे। तो sundar pichai को जब ये गूगल क्रोम का ये दिया गया रिस्पॉन्सिबिलिटी, तो उन्होंने बहुत सारे डेटा को स्टडी किया कि हो क्या रहा है, क्या नहीं हो रहा है, टेक्नोलॉजी को कैसे अच्छी तरीके से यूज किया जाए। उस टाइम पे उस टाइम पे उन्होंने नोटिस किया उन्होंने नोटिस किया कि एक बिंग करके एक ब्राउजर आया है। अब आप डिवाइस खरीदते हो माइक्रोसॉफ्ट की, माइक्रोसॉफ्ट में प्री इंस्टॉल्ड आता है विंडोज, विंडोज के अंदर सॉफ्टवेयर इंस्टॉल होते हैं। तो विंडोज में इन्होंने क्या किया था, इंटरनेट एक्सप्लोरर, सारे यूजर्स इंटरनेट एक्सप्लोरर पे थे, सारे यूजर्स, क्योंकि इंटरनेट एक्सप्लोरर ही यूज होता था, एक ही ब्राउजर था, किसी ने सॉफ्टवेयर नहीं बनाया था। एक फायरफॉक्स आया जरूर था बट उसको यूज कम लोग करते थे, इंटरनेट एक्सप्लोरर प्री इंस्टॉल्ड होता था, उसको यूज करते थे। उन्होंने बोला कि यार ये हमारा है, हमने इसमें सर्च इंजन, मतलब जहां पे तुम वेबसाइट डालते हो वेबसाइट डालते हो वहीं पर सर्च कर लो, तो वो बिंग जो गूगल का माइक्रोसॉफ्ट का जो बिंग सर्च इंजन है उस पर वो सर्च कर देगा। उस एक छोटे से हैक की वजह से अस्सी परसेंट साम्राज्य गूगल का कम हो गया, अस्सी परसेंट लोग सारे के सारे माइक्रोसॉफ्ट पे पहुंच गए। अब यार ये ये सही नहीं था, ये एक तरीके से तुम्हें भी पता है सही नहीं था, है ना। जहां पे इतने सारे लोग आ रहे थे, बस आपने, क्योंकि आपका आप बड़े थे तो आपने कर दिया। तो गूगल ने, अब देखना इसने कैसे, इस कूल माइंडेड इंसान ने कैसे डील किया इसके साथ। इसने बोला अब हमें गूगल क्रोम बनाना चाहिए, हमें भी एक सॉफ्टवेयर बनाना चाहिए, और वो सॉफ्टवेयर हम पहले से जो जो इन्होंने किया, इन्हीं इन्हीं के गेम में इनको कैसे हराया। अब ये ये असली असली खेल होता है, इन्हीं के गेम में इनको हराना। इसने गूगल क्रोम बनाया, sundar pichai ने गूगल क्रोम बनाया, गूगल क्रोम, और फिर क्रोम बुक्स में वो प्री इंस्टॉल्ड आ गया। उसी वक्त मोबाइल का मार्केट स्टार्ट हो गया था, तभी समझ में आ गया था sundar pichai को कि मोबाइल ज्यादा होंगे लैपटॉप से। तो मोबाइल में सबसे पहले एक बहुत अच्छा सॉलिड ओएस, एंड्रॉयड ओएस, उसको इसने लीड करना स्टार्ट किया दो हज़ार तेरह में से। तो हर एक सिस्टम में गूगल क्रोम था, और गूगल क्रोम को बेटर करते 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 ज्यादा ऑप्टिमाइज कर दिया, हर जना गूगल क्रोम यूज करना चाहता था। गूगल क्रोम को खाली ब्राउजर की तरह नहीं देखा, गूगल क्रोम में इसने बहुत सारी चीजें डाल दी, गूगल मैप्स डाल दिया, गूगल, आप ये सोचो बहुत सारी चीजें होती हैं ब्राउजर में, जीमेल दे दिया, गूगल ड्राइव दे दी, पंद्रह पंद्रह जी बी का फ्री स्टोरेज दे दिया हर हर एक यूजर को, हर एक यूजर को। आज हर जना स्लाइड्स बनाता है तो वो गूगल स्लाइड्स है, स्प्रेडशीट यूज करता है तो वो गूगल स्प्रेडशीट है। सॉफ्टवेयर बहुत अच्छे बनाए, आप कहीं से भी बैठे बैठे यूज कर सकते थे, सेव करने का झंझट नहीं, दस जने एक साथ एक फाइल पे काम कर सकते हैं, इतना सब कुछ सोच लिया। It's a brilliant thing. मैं खुद आज गूगल सूट यूज करता हूँ। गूगल सूट मतलब इसमें ये सारी चीजें आती है। यूट्यूब का एक्विजिशन, यूट्यूब भी अब गूगल, आज हम जिस चीज पे बात कर रहे हैं वो वो, वो गूगल की वजह से पॉसिबल हो पा रहा है। तो इमेजिन, ये गूगल की लेजेंडरी स्टोरी थी और इसमें बहुत सारे तनाव थे, बड़ा मुश्किल था उसको प्रूव करना। बट अब मैं आप बताना चाहता हूं, आपको लग रहा होगा कि इसलिए उसको सी ई ओ बना दिया, नहीं, एक हिंदुस्तानी को सी ई ओ बनाने में बड़ी प्रॉब्लम होगी किसी देश को। बट मैं आपको बताना चाहता हूं, इंडिया प्राउड हुआ। और मैं आपको ये भी बताना चाहता हूं, जो भी अल्फाबेट के सारे चेयरमैन थे, है ना, जो भी स्टेक होल्डर्स थे, सब लोग बहुत खुश थे, क्योंकि sundar pichai के आने से अल्फाबेट का स्टॉक डबल हो गया, nearly double, ninety percent growth. उसके अलावा रेवेन्यू अस्सी परसेंट से बढ़ गया। ये सब कैसे पॉसिबल हो पाया, मैं यहाँ पे कुछ कुछ डिटेल्स मिस ना कर दूं तो मैं मैंने लिख के लाया हूं। मैं पहली चीज जो बहुत जरूरी थी, सुनना मेरी बात ध्यान से, जो बहुत जरूरी थी, जो आपको पता होनी चाहिए कि जब sundar pichai को इन्होंने सीईओ बनाया, क्यों बनाया था? क्योंकि जो अस्सी परसेंट यूजर्स थे, सुनो मेरी बात, जो जो इन्होंने तीस करोड़ लोगों को खोया था, sundar pichai के कुछ कुछ मूव्स के बाद वो उसमें से अस्सी परसेंट जनता वापस आ गई थी। एक ऐसी बाजी, आप सोचो तीस करोड़ लोग जो चले गए, अब आप आपके प्लेटफॉर्म पे नहीं आते, अब वो एकदम से वापस लाना, हारी बाजी को जीत के दिखाना, ये सिकंदर ने दिखाया। और इस हिंदुस्तानी ने, इस हिंदुस्तानी को हर जना, गूगल की हर टीम बोलती थी हमें sundar pichai दो, हमें sundar pichai दो। उनको ये नहीं पता था कि Sundar Pichai is going to be the next boss, क्योंकि उस टाइम पे खाली गूगल की टीम्स ने sundar pichai को अपनाने की कोशिश नहीं की थी। माइक्रोसॉफ्ट माइक्रोसॉफ्ट उसे सीईओ की तरह लाना चाहता था। ट्विटर ट्विटर उसको एक बहुत अच्छा, ट्विटर एक एक कंपनी है, ट्विटर sundar pichai को लाना चाहती थी क्योंकि ट्विटर भी गेम हारी थी उस वक्त। And that is the time जब गूगल ने उसको रिटेन किया। अब अंदर की बात है तो हम नहीं जानते, बट ये हर जगह लिखा हुआ है, Google try to retain Sundar Pichai as the C E O of Google. उसके बाद सबने देखा ये हिंदुस्तानी बहुत अच्छा कर रहा है, गूगल को इतनी ऊंचाइयों तक पहुंचा दिया इसने। और जब गूगल को इतनी ऊंचाइयों तक पहुंचा दिया तो बहुत जल्दी उसके बाद उसे अल्फाबेट का सीईओ भी बना दिया। अरे क्यों नहीं मिलने चाहिए इसको पैसे, बताओ मुझे। अब बहुत सारे लोग बोलेंगे दो हजार करोड़ रुपए सर बहुत ज्यादा होते हैं। ज्यादा नहीं होते। अगर आप इतना सब कुछ कर सकते हो तो ज्यादा नहीं होते। आपने दुनिया को दिखा दिया कि आप सिकंदर हो। एक हिंदुस्तानी मिडिल क्लास से आया हुआ बच्चा, एक मिडिल क्लास से आया हुआ बच्चा जिसके पास कोई रिसोर्सेज नहीं थे, शायद पैसे नहीं थे वहां जाने के, वहां पे जाके उसने मचा दिया। अब मैं आपको बताना चाहता हूं ये इतना आगे गया क्यों, मैंने क्यों लिखा है Sundar Pichai was the silent hammer, क्योंकि स्टीव जॉब्स स्टीव जॉब्स आप सबको पता होंगे, बहुत एनर्जेटिक, थोड़े एरोगेंट भी हो जाते थे कभी कभी, है ना, थोड़े एरोगेंट भी हो जाते थे कभी कभी, चिल्ला देते थे, है ना, आपको पता ना, मतलब उनमें बहुत एनर्जी थी, बहुत ज्यादा युद्ध करने वाली वो थी। मतलब उनको बहुत सारे लोग लाइक नहीं करते थे, कॉलीग्स उनको लाइक नहीं करते थे because he was too hard. कभी कभी he was a great mind but he was too hard कभी कभी। But Sundar Pichai on the other hand was a silent hammer. बहुत हम्बल बिगिनिंग्स थी, उन्होंने वो हम्बल नेचर को आगे लेके गए, एरोगेंट नहीं बने, वो और काइंड बनते रहे बनते रहे बनते रहे। और जब भी वो किसी से काम कराते थे तो उनको ये नहीं लगता था कि वो एक बॉस है, बहुत सारे लोगों को लगता था कि वो एक लीडर है। अब आपको समझ में आया how a humble इंसान can take you so high. आज अगर गांधी जी बिना लड़े, ना कोई लाठी टूटी, फिर भी देश की आज़ादी उन्होंने उन्होंने जिता दी, तो गांधी जी में कुछ तो टैलेंट था ना। वही टैलेंट I think take में अगर मुझे किसी को अवार्ड करना होगा तो I would it would have to be Sundar Pichai. मैं उतना बड़ा नहीं हूँ अवार्ड अवार्ड करने के लिए, बट आप लोग कमेंट्स में बताइए जो मैंने बोला वो सही था या नहीं। मैंने आपको थोड़ा ज़्यादा देने की कोशिश की जितना आपको पता है sundar pichai के बारे में, बट अगर आपको ये इंस्पायरिंग स्टोरी लगी तो इससे आप भी आगे बढ़ना। आज का की टेक अवे क्या है? आज का की टेक अवे ये है, be like Sundar Pichai, be the silent hammer, है ना। समझो मेरी बात, bosses are never liked, bosses are always right but they are never liked. But be a don't be a boss, be a leader. Be a leader जिसको लोग फॉलो करना चाहें। तो वो हम्बल नेचर हमेशा रखना, वो काम प्रभाव हमेशा रखना, आप ऊंचाइयों पे पहुंच पहुंच जाओगे आप। मतलब मुझे सबसे ज्यादा हंसी पता है इस कहानी में कब आई थी? मुझे तब आई थी जब मैं पढ़ रहा था कि एवरीबडी एट गूगल, सुनो मेरी बात, तो ये तो खाली एक प्रोडक्ट मैनेजर थे, तो बहुत सारे लोग गूगल पे बड़े बड़े जो वीपीज होंगे, वाइस प्रेसिडेंट, डायरेक्टर्स, उनको लग रहा होगा कि वो अब sundar pichai को अपनी टीम में हायर करेंगे, रिक्रूट करेंगे, है ना, they will try to take him. उस टाइम पे लोग इनको सीईओ बनाने की बात कर रहे थे, तो दुनिया की सबसे बड़ी कंपनी ने बोला ये हमारा सीईओ है। बहुत बड़ी कहानी है कभी, और ये कहानी इस अंदाज में मैं सुनाना चाहता था आपको, क्योंकि मैंने इसको ऐसे ही समझा था, ऐसे ही विजुअलाइज किया था। अब आप भी अगर आपको स्टोरी अच्छी लगी तो डेफिनेटली इंस्टाग्राम स्ट्रीक बनी रहनी चाहिए। कमेंट्स में आप अपनी फीलिंग ज़रूर लिखना और डेली ऐसे मोटिवेशंस के लिए आते रहना, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आप मचा दो यार। बट पता है जब भी हम बोलते हैं कि यार इसको फोड़ दो, सब्सक्राइब के बटन को तोड़ दो, है ना, लाइक को तोड़ दो, बट प्यार से, बट प्यार से, ये बहुत ज़रूरी है, ये बहुत ज़रूरी है, क्योंकि प्रेशराइज करना भी बहुत ज़रूरी है सक्सेस के लिए, बट इतना भी प्रेशराइज मत करो कि वो सुसाइडल हो जाए किसी के लिए, ठीक है। तो वो ये बहुत बड़ी सीख है, ये करना, ये बैलेंस मेंटेन करना बहुत मुश्किल होता है। बट मैंने एक चीज़ नोटिस की है, जो बहुत लंबा लंबे रहते हैं लीडरशिप में, मेरी बात सुनना, जो लीडर्स बहुत लंबे रहते हैं लीडरशिप में, जो एक्सपोनेंशियली ग्रो करते हैं, उस उनको दो चीज़ें हेल्प करती हैं। एक तो उनका दिमाग, दिमाग नहीं होता तो कुछ नहीं कर सकते तुम, दिमाग, उनकी एजुकेशन, उनकी परवरिश, और जो जो, जो मेन चीज़ है वो है उनकी ह्यूमिलिटी। उनकी ह्यूमिलिटी उनको ऊपर लेके जाती है, क्योंकि वो ऊपर किसी को दबा के नहीं जाते, उनको दुनिया ऊपर करती है। Please understand that. ऐसी कुछ स्टोरी अनअकैडमी की भी है, मैं आपको कभी बताऊंगा, बड़ा मजा आएगा आपको जान के। Thank you so much everyone, take care and keep dreaming. और हाँ, इसको इसको शेयर भी कर देना यार।